हालो स्टूटेंट, हाव आर यू, नाओ रीड चैप्टर नंबर वन, चैप्टर नेम, मोर अबाउट मैसेल्फ, ओपन पेज नंबर फोर, आंडेट अन दिस चैप्टर, इंपोर्टेंस ओबीज, आज हम आपको होबीज की इंपोर्टेंस के बारे में जाएंगे, होबीज मे हमें खुश रखती है, हमें खुशी अन्बर होती है, हमें खुशी अन्बर होती है, हमें खुशी अन्बर होती है, अविका, अविका गल्स है, जिसकी हाथ में माइक है, इसका नेम अविका है, अविका है, अविका है, अविका है, अविका की आवाज जो है, बहुत है she feels very happy वह बहुत अच्छा फील करती है खुशी फील करती है वें सीचिंग जब वह है गाना गाती है नेक्स्ट एंजा होबीज हैल पस्टू लेक्स लेक्स में अराम करना रिलेक्स को उंडरलाइन करेंगे Mr. Anand लिजए Doctor Mr. Anand लिजए Doctor Mr. Anand क्या है दॉक्टर है when he gets tired टायर को अंडरलाइन करेंगे टायर में ठका हुआ He shuts his eyes and listens to music जब Mr. Anand बहुत ठके हुए होते हैं वह अपनी eyes बंद करके music सुनते हैं It makes him feel relaxed Relax means अराम करना और उन्हें अराम करके बहुत अच्छा फिल होता है Hobbies keep us occupied in our free time Hobbies जो हैं हमें free time में busy रखते हैं Roshan was a very naughty boy His boy's side में ये Roshan है Naughty means shraatty Roshan जो है बहुत naughty boy है His mother bought some story books for him उसकी माताजी bought means खरीदना उसकी माताजी उसके लिए कुछ story books खरीदती है He really enjoyed reading those books वह ये books पढ़ने के बाद बहुत अच्छा enjoy करता है Gradually reading became his hobby हमें reading को अपनी hobby बनाना चाहिए Hobbies are many kinds People can have more, one or more hobbies Hobbies कई परकार की होती है लेकिन जो people होते हैं वो एक से ज़्यादा hobbies भी कर सकते हैं Hobbies can be done indoor as well as outdoor Hobbies जो हैं हम घर के अंदर भी कर सकते हैं और घर के बाहर भी कर सकते हैं पेज नमबर 5 इसमें कुछ common hobby दे रहे हैं आज आपने इन में से कोई एक hobby जो करनी है और WhatsApp ग्रूप के मुझे send करनी है अकल हम next वीडियो में हम next page की reading करेंगे So thank you, have a nice day